क्या आप दिल्ली में शिक्षक बनना चाहते हैं? जी हाँ, मैं आपसे ही पूछ रहा हूं, क्या आप दिल्ली में टीचर बनना चाहते हैं? तो यह वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो को लास्ट तक देखेंगे। दिल्ली में शिक्षक बनने की राह किस तरह से कैसे होती है यह इस वीडियो में आपको पता चलेगा और जिस भी तरह के जो भी आपके डाउट होते हैं वह सब आज के इस वीडियो में खत्म हो जाएंगे। इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ आप सभी इस बात का भी विशेष ध्यान रखें कि इस वीडियो को आप सभी को सेव करके भी रख लेना है, ताकि फ्यूचर में जब कभी भी जहां कहीं पर भी आपके किसी भी साथी को, दोस्त को कोई भी परेशानी आए DSSSB से संबंधित, दिल्ली में शिक्षक बनने से संबंधित, तो आप यह वीडियो उसे भेज सकते हैं। नमस्कार, मैं अजय सिंह खर्ब, स्वागत है आपका टेस्ट बुक सुपर कोचिंग पर। दिल्ली हमारे देश की राजधानी, जहां पर आप, मैं, हम सभी कभी ना कभी तो आए ही होंगे और जो साथी यहां पर नहीं आए हैं उनसे मैं कहना चाहूंगा कि आप सभी जल्दी से अपने शिक्षक बनने के सपने को साकार करेंगे और दिल्ली में शिक्षक के तौर पर आप काम भी करेंगे। जी हाँ, यही तो एक छोटा सा सपना आप लोगों ने देखा हुआ है कि कैसे भी करके, कुछ भी करके बस मैं दिल्ली में शिक्षक के तौर पर पहुंच जाऊं, तो आप जल्द ही देश की राजधानी दिल्ली में शिक्षक के तौर पर अपने आप को पहुंचाएंगे, लेकिन उसके लिए मेहनत करनी होगी और जो वो मेहनत है वो कुछ दिन की है और जो नौकरी है वो 60 साल तक की है। जब आप दिल्ली में सरकारी शिक्षक के तौर पर नियुक्त होते हैं तब आप लोग ये मानकर के चलें कि एक बहुत शानदार Salary के साथ में आपको लगभग आधा दिन और साल में 200 से सवा दो सौ दिन आप लोगों को काम करना रहता है। तो इससे बढ़िया नौकरी और कुछ नहीं हो सकती, और वो भी देश की राजधानी दिल्ली में। और यहाँ के स्कूल भी जब आप लोग देखेंगे तब आप लोग पाएंगे कि बहुत शानदार स्कूल हैं। जब हम बाकी स्टेट के स्कूल्स को देखते हैं और दिल्ली के स्कूल को देखते हैं तब हम पाते हैं कि दिल्ली के स्कूल में पढ़ाने वाले जो शिक्षक हैं उनके लिए ये भी एक बहुत बड़ी बात होती है। इससे न केवल वो एक बहुत अच्छे माहौल में रह कर के पढ़ा रहे होते हैं, बल्कि अपनी भी जीवन को वो बेहतर बना रहे होते हैं, क्योंकि दिल्ली के स्कूल वाकई में बहुत अच्छे स्कूल हैं बाकी जगह से जब हम कंपेयर करते हैं तो। सबसे पहले आप लोगों को वेबसाइट याद रखनी होगी, आपकी स्क्रीन पर आपको नजर आ रही होगी, दिल्ली सरकार से संबंधित और दिल्ली सरकार के अंतर्गत जो बोर्ड आता है दिल्ली में भर्ती करने को लेकर के DSSSB, इनसे संबंधित आपको कोई भी जानकारी चाहिए होगी कभी भी फ्यूचर में, तो आपको हमेशा सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट ही देखनी है, D triple S B dot Delhi dot G O V dot in, बस ये गूगल पर आप टाइप करें, ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने होगी और DSSSB की इस ऑफिशियल वेबसाइट पर ही जो इंफॉर्मेशन आपको दी गई है वही ऑथेंटिक है। जो इंफॉर्मेशन इस पर नहीं है उसको आप लोग ऑथेंटिक ना माने। तो ये DSSSB आखिरकार होता क्या है, यही सब कुछ भी आप लोग जान लीजिए, जरा एक बार सुन लीजिए। आपने टीचर बनने का सपना देखा है, तो जो दिल्ली में शिक्षक बनने का सपना देख रहे हैं आप सभी में से, वो बड़े गौर से सुन लीजिए। दिल्ली में जब आप शिक्षक बनने का सपना देखते हैं तो दिल्ली सरकार के जितने भी विभाग हैं और जितने भी दिल्ली सरकार के सह विभाग हैं, उन सभी में जब कभी भी शिक्षकों की भर्ती करनी होगी, चाहे वह किसी भी पोस्ट पर करनी हो, PRT, TGT, PGT, nursery teacher, special education teacher, physical education teacher या इसके अलावे भी जितनी हमारी बाकी और पोस्ट रह जाती हैं, उन सभी पोस्ट पर जब भी भर्ती होनी होगी तो वो भर्ती प्रक्रिया पूरा करने का काम दिल्ली सरकार का अपना एक बोर्ड है जिसे हम DSSSB के नाम से जानते हैं। DSSSB की जिम्मेदारी होती है कि इन अलग-अलग विभागों की ओर से जो भी उसके पास में रिक्वेस्ट भेज दी जाती है कि इतने पोस्ट हैं हमारे पास जिसके लिए इतनी भर्ती करनी है, इतनी सीट खाली है और इतने समय के अंदर हम लोगों को इस पोस्ट पर लोगों को भर्ती कर लेना है। तो DSSSB आप लोगों को फॉर्म भरने का मौका देता है। आप जब फॉर्म भरते हैं तो उसके बाद में आपका एग्जाम होता है। एग्जाम होने के बाद में फिर आप पाते हैं कि प्रोसेस शुरू हो जाती है मेरिट लिस्ट आने की। मेरिट लिस्ट में जो भी स्थान बना पाते हैं फिर उनके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होती है, पूरी प्रोसेस होती है। और ये दिल्ली के जो हमारे विभाग हैं, चाहे वो DOE हो, डायरेक्टोरेट ऑफ एजुकेशन, या फिर MCD हो या NDMC, उन विभागों में आप लोगों को नौकरी मिल जाती है। आगे बढ़ेंगे और इससे पहले मैं ये चाहूंगा कि आप कमेंट करें और आप कमेंट करके मुझे यह बताएं कि आप कौन सी पोस्ट की तैयारी कर रहे हैं। PRT, TGT, PGT, nursery teacher, special education teacher, physical education teacher. साथ में यह भी मैं आपको बता दूं कि इन सभी एग्जाम की प्रिपरेशन मैं आप लोगों की करवाता हूं। मेरे साथ में पूरी टीम है जो DSSSB के इन सभी एग्जाम्स की आपकी तैयारी करवाती है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक भी मिल जाएगा जिसके माध्यम से आप लोग कोर्स ज्वाइन करके इन सभी एग्जाम्स की बेहतर तैयारी कर सकते हैं। कौन अप्लाई कर सकता है, कौन अप्लाई नहीं कर सकता, वह भी जरा आप एक बार जल्दी से जान लीजिए। आपकी स्क्रीन पर आपको देखिए डिटेल नजर आ रही होगी। प्राइमरी टीचर एज आपके सामने, क्वालिफिकेशन आपके सामने, सीटेट का भी जिक्र आपके सामने कर दिया गया है। जो पीआरटी यानी प्राइमरी टीचर दिल्ली में बनना चाहते हैं, थर्टी इयर्स एज उनके लिए बताई गई है, यानी कि तीस साल से ज्यादा एज नहीं होनी चाहिए। क्वालिफिकेशन जो है वो डिप्लोमा इन एजुकेशन आपका होना चाहिए या फिर BElEd bachelor in elementary education आपने किया हो। मेरे प्यारे साथियों, सीटेट का पेपर वन आपका पास होना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर सीटेट का पेपर फर्स्ट आपका पास नहीं है तो आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे। सीटेट का पेपर फर्स्ट पास जिसने भी किया हुआ है वह सब अप्लाई कर सकते हैं। टीजीटी कौन बन सकता है, ध्यान से देख लीजिए, सब कुछ आपकी स्क्रीन पर है। टीजीटी कौन बन सकता है, ध्यान से देखें। एज लिमिट उसके लिए 32 इयर्स, बत्तीस साल, क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन, उसके साथ में बीएड आपके पास होनी चाहिए। और जब आप बीएड कर लेते हैं अपनी तो सीटेट का पेपर टू आपका पास होना चाहिए। अगर आप पीजीटी बनना चाहते हैं तो 36 साल उसके लिए एज है मैक्सिमम। ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन और बीएड आपने की होनी चाहिए। सीटेट इसके लिए नहीं चाहिए। अभी तक पीजीटी के लिए सीटेट की रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन फ्यूचर में चल के आप लोग देखेंगे कि पीजीटी लेवल के लिए भी सीटेट होने लगेगा। एनसीटीई और सीबीएसई उस पर काम कर रहे हैं और फिर जब वो होना शुरू हो जाएगा तो उसमें भी आप पाएंगे कि पीजीटी लेवल पर भी सीटेट की डिमांड होने लगेगी। अब आपको एज के बारे में तो पता चल ही गया है कि तीस, बत्तीस, छत्तीस है, लेकिन रिलैक्सेशन भी मिलता है दिल्ली में। रिलैक्सेशन किस तरह से मिलता है ये आप देख लें। जो एस सी एस टी हैं उनको पाँच साल का, ओबीसी जो है उनको तीन साल का, पीडब्ल्यूबीडी जो है उनको दस साल का मिलता है और साथ में कुछ और भी कई सारे आप लोगों को यहाँ पर रिजर्वेशन दिए गए हैं। आप देख लीजिए कि आप कौन सी कैटेगरी में आते हैं और उसके हिसाब से आपको बड़ी छूट यहाँ पर एज में मिल जा रही होती है। एक और बात आगे बढ़ने से पहले आप सभी को मैं बता दूं, आप यहाँ पर जितने भी हमारे साथी कमेंट किए जा रहे हैं आप सभी हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट हैं। किसी भी तरीके से कहीं पर भी आपको कोई भी परेशानी अगर आती है, मेरी सहायता अगर आप लोग चाहते हैं तो वो कहां से और कैसे आपको मिल सकती है वह भी जरा आप एक बार जान लीजिए। टेलीग्राम आप सभी चलाते ही होंगे, आपके मोबाइल में टेलीग्राम तो होगा ही ना। वहां पर आप मेरा नाम सर्च करें, A J A Y S I N G H K H A R B, Ajay Singh Kharb. Spelling गलत मत कीजिएगा। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें, वहां पर मैं आप लोगों को रोजाना वो सभी अपडेट देता हूं जो टीचर बनने में आप लोगों को चाहिए होती हैं। ऑलराइट, चलिए आपका जो पेपर होगा बेटा उसे आप एक बार जान लीजिए। अगर आप प्राइमरी टीचर बनना चाहते हैं तो आप देखेंगे कि जो आपकी परीक्षा है वो दो भागों में बटी होगी, सेक्शन ए और सेक्शन बी में।
और साथ में आपको यह भी मैं बता दूं कि टीजीटी बनना चाहते हैं तो भी आपकी परीक्षा दो भागों में बटी होगी, सेक्शन ए और सेक्शन बी में। और आप पीजीटी बनना चाहते हैं तो भी आपका जो पेपर है वो दो भागों में बटा होगा, सेक्शन ए और सेक्शन बी में। सेक्शन ए यानी कि तीनों के लिए सेम रहता है। पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी के अलावे अगर आप लोग special educator, physical education teacher, nursery teacher बनना चाहते हैं तब आप ये पाएंगे कि सेक्शन ए सबका सेम रहता है। सेक्शन ए में क्या कुछ आपको दिया जाता है, पांच विषय आपके होते हैं, English, Hindi, math, reasoning, general awareness. जो आपका सेक्शन बी होता है इसमें कौन से सब्जेक्ट्स होते हैं। अगर आप प्राइमरी टीचर बनना चाहते हैं, नर्सरी टीचर बनना चाहते हैं, स्पेशल एजुकेटर आप बनना चाहते हैं, तो आपका जो सेक्शन बी है उसमें आप लोगों को टीचिंग मैथोडोलॉजी यानी कि पेडागोजी देखने को मिलती है। ये काफी बड़ा सेक्शन है, इसमें कोई एक विषय नहीं, बहुत सारे विषय इसमें रहते हैं। सेक्शन बी का Syllabus जल्द ही आने वाले दिनों में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। जो आप टीजीटी बनना चाहते हैं तो आपका जो सब्जेक्ट होगा, जिस भी सब्जेक्ट के आप टीजीटी बनना चाहते हैं वो आपसे पूछा जाएगा सेक्शन बी में। और पीजीटी आप बनना चाहते हैं, जिस विषय के आप पीजीटी बनना चाहते हैं वो विषय सेक्शन बी में आपसे पूछा जाएगा। एग्जाम मोड की हम बात करते हैं तो आपके सभी पोस्ट के लिए जो एग्जाम है वो ऑनलाइन यानी कि computer based test CBT mode में आपकी यह परीक्षा होगी। जो आपकी परीक्षा है वो सिर्फ दिल्ली एनसीआर में ही होगी, इससे बाहर आपकी परीक्षा नहीं होगी। आप देश के किसी भी कोने में रहते हो, हर कोई अप्लाई कर सकता है, लेकिन एग्जाम देने के लिए आपको दिल्ली एनसीआर में ही आना रहेगा। वीडियो को साथ में लाइक जरूर करते रहें, इससे आप लोगों को बड़ी खुशी मिलेगी कि हम लोगों को इतने अच्छे से समझाया बताया गया है तो हमने भी उस वीडियो को अपने लिए लाइक किया है। इससे आगे भी और कई सारी बातें होती हैं जो आप लोगों को पता होनी चाहिए, जैसे कि आप प्राइमरी टीचर अगर बनना चाहते हैं तो DSSSB PRT का Exam Pattern आप लोगों का 2023 में यही रहा था, 2024 में भी यही रहेगा, टेंशन ना लें। लेकिन 2024 में अभी कोई लेटेस्ट नोटिफिकेशन Exam Pattern को लेकर के आया नहीं है, सब उसका ही इंतजार कर रहे हैं। तो जैसे ही वो आ जाएगा तब आप लोगों को उस पर हमारी बहुत सारी जो भी आपकी क्वेरी होती है उनका जवाब देने वाली वीडियोस भी देखने को मिलेंगी। हर भर्ती प्रक्रिया में हम आपके साथ रहते हैं और DSSSB की परीक्षाएं तो मैं खुद से पास कर चुका हूं, तो DSSSB को क्रैक करना तो आपके लिए बड़ा आसान है। मेरे बताए हुए आप लोग जो भी पॉइंट्स होते हैं उन पर बस ये विश्वास बनाकर रखें कि हमने इस तरह से मेहनत की तो हम पास हो जाएंगे।
DSSSB की पीआरटी की जो आपकी परीक्षा होगी, सेक्शन ए सेक्शन बी दो भागों में बटी होगी। जनरल अवेयरनेस से 20 क्वेश्चंस आपके होंगे, रीजनिंग से 20 क्वेश्चन, मैथ से 20 क्वेश्चन, हिंदी से 20 क्वेश्चन, इंग्लिश से 20 क्वेश्चंस और बेटा आप जो सेक्शन बी है उसे 100 क्वेश्चंस। तो 200 क्वेश्चंस आपके पेपर में आएंगे, एक प्रश्न एक नंबर का होगा और 200 मार्क्स की जो आपकी परीक्षा है, आप उसमें ये देखेंगे कि जो इस परीक्षा को थोड़ा मुश्किल बना दे रहा है वो है इसका समय। आपको 120 मिनट में, दो घंटे में 200 प्रश्नों का जवाब देना होगा। इसके बाद में आप लोग देखें कि DSSSB TGT का जो Exam Pattern आपको दिया गया है, सेक्शन ए इसका सेम है जैसे पीआरटी वाला था आप लोगों का। सेक्शन बी जो है वो भी यहां पर 100 नंबर का हो जाता है। तो आप लोग ये देखते हैं कि टीजीटी की आपकी परीक्षा में 200 क्वेश्चंस आपको दिए जाते हैं, 200 मार्क्स की यह परीक्षा, समय इसके लिए भी आपको सिर्फ दो घंटे का ही दिया जाता है। टीजीटी में भी आपको 120 मिनट में 200 प्रश्नों का जवाब देना होगा। अब हम बात करते हैं पीजीटी की। पीजीटी का जो लेवल है वो थोड़ा सा आप लोगों को है ना लगेगा कि सर मुश्किल हो चला है, यहां पर प्रश्नों की संख्या बढ़ जाती है। आप देखेंगे सेक्शन ए तो यहां पर सेम रहता है, लेकिन सेक्शन बी जो आपको दिया गया है उसमें पोस्ट ग्रेजुएशन क्वालिफिकेशन लेवल तक 200 क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। यहां पर टोटल 300 प्रश्नों की आपकी यह परीक्षा होगी और समय आपको दिया जाएगा सिर्फ तीन घंटे का। 180 मिनट में आप लोगों को, जी हां 180 मिनट में आप लोगों को 300 प्रश्नों का जवाब देना रहता है। तो ये परीक्षाएं आप लोगों की इतनी भी आसान नहीं है कि जो टेट लेवल की आप लोगों ने कभी तैयारी की होगी या किसी एंट्रेंस टेस्ट की तैयारी की होगी तो उनके लेवल से आप लोग इसको आंकें। इसका लेवल हमारे देश में जितने भी टीचिंग एग्जाम्स होते हैं सबसे मुश्किल होता है। जी हां, DSSSB में आप लोगों को शिक्षक बनना है, दिल्ली में आपको शिक्षक बनना है, तो हमारे देश का यह सबसे मुश्किल टीचिंग एग्जाम रहता है, ये मानकर के आप लोग अपनी तैयारी कीजिएगा। यहां पर आपको नेगेटिव मार्किंग भी देखने को मिलती है, सही जवाब दिया तो एक नंबर प्लस हो जाता है, एक नंबर आप लोगों को मिल जाता है। और वहीं जब आप लोग इनकरेक्ट आंसर अगर देते हैं तो हा? अगर आप इनकरेक्ट गलत जवाब देते हैं तो आपको कम होते हुए आपके नंबर मिलेंगे शून्य दशमलव दो पांच, जीरो पॉइंट टू फाइव। ऐसा हो सकता है कि कुछ बच्चे ऐसे हों कि जिनके लिए ये सारी सूचनाएं एकदम पुरानी हों, वो पहले से जानते हों, लेकिन आप ये ना सोचें कि आप एक अकेले ही इस धरा पर हो, आपके अलावे और भी कई सारे लोग होते हैं। आपको सब कुछ पता है तो ये कतई ना सोचें कि सबको सब कुछ पता है। मुझे भी बहुत कुछ नहीं पता है। जब मुझे कुछ नहीं पता होता तो मैं भी खुद से उस पर अपने एफर्ट्स करता हूं कि मुझे वह पता चले। बहुत सारे ऐसे लोगों की आदत होती है कि उनको पता चल गया तो वो मानते हैं कि पूरे जग को पता चल गया है।
बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं कि उनकी कंफ्यूजन रहती है, उनको समझाना हमारी जिम्मेदारी बनती है। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो आज से पहले तैयारी नहीं कर रहे थे, जो अब तैयारी कर रहे हैं, तो उनके लिए नया कुछ हो सकता है। तो समय समय पर आप लोगों को समझाना और एकदम डिटेल में आपको सब कुछ बताना हमारी जिम्मेदारी है। बाकी वो कोई भी जो बड़ा ज्ञान रखते हैं, बड़ी समझ रखते हैं, सब कुछ गहराई से उनको पता है, वो भी ये जिम्मेदारी लें कि वो बाकी लोगों को बताएं। जिनको कंफ्यूजन है उनकी कंफ्यूजन को दूर करने का काम करें, उनकी हेल्प करें। मानवता तो यही कहती है, ह्यूमैनिटी तो यही है, और क्या है। आगे बढ़ते हैं इसके बाद में, ये आप ध्यान से देखें, आपकी स्क्रीन पर जो इस वक्त आपको नजर आ रहा होगा, देख लिया आप लोगों ने, जो आप लोगों के मन मस्तिष्क बुद्धि में बहुत सारी बातें चल रही थी ना, वो देख लिया आपने। जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो रखे गए हैं वो आपकी स्क्रीन पर है। 40% ओबीसी दिल्ली के लिए 35% और SC ST PH PWD category के लिए 30% आपको यहां पर बताए गए हैं। तो ये मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स आपके सेक्शन ए सेक्शन बी दोनों में रहेंगे, ये आपको लेने ही होंगे। अगर आप नहीं लेंगे तो फिर पास कैसे कर पाएंगे। आपका जो सेक्शन ए रहता है बेटा, उसका Syllabus आपकी स्क्रीन पर आपको देखिए नजर आ रहा होगा। ये आपका DSSSB की सभी परीक्षाओं का सेक्शन ए है। आप जो टीचर बनना चाहते हैं तो ये पांचों विषय आपको पढ़ने होंगे, general awareness, reasoning, math, Hindi, English. जो Syllabus आपको यहां पर दिया गया है इसी Syllabus से आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे, इससे बाहर आपसे प्रश्न नहीं पूछेंगे। टेंशन ना लें आप लोग इस बात की कि इससे बाहर वो आपको सेक्शन ए में देगा। लेकिन जो आपका सेक्शन बी रहता है, सेक्शन बी का कोई भी Syllabus DSSSB ने नहीं दिया हुआ है। सेक्शन बी की तैयारी मैं आप लोगों की करवाता हूं। सेक्शन बी में आपको किस तरह से कैसे क्या पढ़ना चाहिए, चाहे PRT, TGT, PGT, nursery teacher, special educator, EVGC, physical education teacher, जिस भी पोस्ट पर आप शिक्षक बनना चाहते हैं, सभी के सेक्शन बी को लेकर के आप लोग मेरी हेल्प ले सकते हैं। और एक बात और, सभी के एनसीईआरटी के आपके जो नोट्स होते हैं उनकी समरी आप लोगों को मुझसे मिल जाएगी, सभी के प्रीवियस पेपर आप लोगों को मुझसे मिल जाएंगे। यानी कि बहुत कुछ जो तैयारी के दौरान आप लोगों को चाहिए वो सब कुछ मैं आप लोगों को समय समय पर अवेलेबल करवाता रहता हूं। तो सबसे पहले आप लोग अभी तुरंत जाएं टेलीग्राम पे, वहां मेरा नाम सर्च करें AJAY SINGH KHARB, Ajay Singh Kharb, और बेटा मुझे ज्वाइन कर लें। आने वाले दिनों में आपको वहां पर सभी अपडेट मिलेंगी।